नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है। आज आपको मैं बताने वाला हूँ हिंदी साहित्य। इसमें कक्षा दसवीं, ग्यारहवीं और कक्षा बारहवीं सभी की परीक्षाओं में और सभी परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इन प्रश्नों को मैं शामिल कर रहा हूँ, जिसमें गद्य की प्रमुख और गौण दोनों प्रकार की विधाएँ उदाहरण सहित आपको बताई जाएगी, जैसे नाटक, कहानी, एकांकी, उपन्यास, संस्मरण, निबंध और भी इसके अलावा जो भी प्रमुख और गौण हैं, सारी विधाएँ आपको बताएँगे और ऐसे प्रश्न बताएँगे जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए, इसमें सबसे पहले आपको समझना है कि गद्य किसे कहते हैं। गद्य किसे कहते हैं? तो गद्य का अर्थ है किसी बात को बोलना अथवा कहना। मतलब जब हम किसी बात को बोलते हैं या कहते हैं तो वो एक रूप होता है जिसके माध्यम से हम अपने विचारों को अभिव्यक्त करते हैं। तो विचारों को अभिव्यक्त करना ये गद्य कहलाता है। विधा का अर्थ है प्रकार। गद्य के अलग अलग प्रकार है, जैसे निबंध, कहानी, उपन्यास, एकांकी आदि। तो जब भी आपसे प्रश्न पूछे गद्य किसे कहते हैं तो आप बताएँगे विचारों को अभिव्यक्त करना गद्य कहलाता है। गद्य की प्रमुख विधाएँ। विधा का मतलब तरीका या प्रकार होता है। तो इसमें आपको यहाँ पर समझना है, गद्य को मस्तिष्क की भाषा भी कहा जाता है। गद्य व्यक्ति की स्वाभाविक अभिव्यक्ति है, मतलब हम कुछ भी बात करते हैं, बोलते हैं, हमारे स्वभाव की अभिव्यक्ति गद्य है। हम अपना दैनिक कार्य, व्यापार, व्यवहार, कामकाज सब गद्य के माध्यम से ही करते हैं। साहित्य विभिन्न रूपों में लिखा जाता है, विभिन्न रूप ही जो होते हैं ये गद्य की विधाएँ कहलाते हैं। अब मैं आपको एक बात बता दूँ कि गौण और प्रमुख दो तरीके होते हैं, जिसमें प्रमुख विधाएँ हैं गद्य की देखना, निबंध, कहानी, एकांकी, उपन्यास, नाटक और आलोचना, ये गद्य की प्रमुख विधाएँ हैं। और गौण विधाएँ हैं, गौण विधाओं में देखना जीवनी, आत्मकथा, संस्मरण, रिपोर्ताज और गद्य काव्य, ये गद्य की गौण विधाएँ हैं। अब गौण का मतलब एक तो होती है प्रमुख और एक होती है गौण। जैसे हमारे भारत में जो प्रधानमंत्री है वो भारत के प्रमुख हैं, मतलब वास्तविक कार्यपालिका है, और राष्ट्रपति नाममात्र की कार्यपालिका है। इस प्रकार से गौण का मतलब होता है नाममात्र का, ठीक। तो गौण विधाएँ और प्रमुख विधाएँ दोनों पूछी जाती है। सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रमुख विधाओं में निबंध, निबंध किसे कहते हैं। निबंध शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, नी और बंध। इसका शाब्दिक अर्थ है भली प्रकार बांधना, मतलब कहने का अर्थ यह है कि भली प्रकार से बंधी हुई जो रचना है वो निबंध कहलाती है।
तो कहने का अर्थ यहाँ पर आपको याद रखना है कि निबंध उस लेख को कहना चाहिए जिसमें किसी गहन विषय पर विस्तार और पांडित्यपूर्वक विचार किया गया हो और भली प्रकार से सुगठित जो रचना होती है उसको निबंध कहा जाता है। अब निबंध जो है ये मुख्य रूप से चार प्रकार के होते हैं, कथात्मक या विवरणात्मक। जैसे मेरी जीवन गाथा और स्मृति, ये जो निबंध लिखे हैं ये कथात्मक है और विवरणात्मक भी है, ठीक है। इसके बाद में वर्णनात्मक। वर्णनात्मक का मतलब होता है जिसमें वर्णन प्रधान हो, ठीक है। जैसे कि वर्णन प्रधान निबंध में आपको बताता हूँ, यहाँ पर वर्णन प्रधान जो निबंध है उसमें दक्षिण गंगा गोदावरी, ये वर्णन प्रधान निबंध है। और इसके बाद विचारात्मक विचारात्मक निबंध होते हैं, इसमें गहन चिंतन मनन किया जाता है, ठीक है, ये विचारात्मक निबंध होते हैं। और इस प्रकार से भावात्मक, जिसमें भाव प्रधान होते हैं और विचार गौण होते हैं, उन्हें हम भावात्मक निबंध कहते हैं। अब निबंध के बाद में आता है गद्य की प्रमुख विधा में नाटक। तो नाटक दृश्य काव्य है। अगर प्रश्न पूछा कि नाटक किस प्रकार का काव्य होता है, दृश्य काव्य होता है जिसको हम देखकर आनंदित होते हैं, वो दृश्य काव्य है। ये साहित्य की अत्यंत प्राचीन विधा है। रंगमंच पर प्रस्तुत किए जाने के कारण इसे दृश्य काव्य कहते हैं। काव्य के नौ रसों की सफल अभिव्यक्ति नाटकों के माध्यम से होती है। अब नाटक की परिभाषा आप याद रखेंगे। नाटक एक ऐसी साहित्यिक विधा है, मतलब ये साहित्य की विधा है, मतलब तरीका, प्रकार जिसे अपन कहते हैं, जिसमें रंगमंच पर पात्रों के द्वारा किसी कथा का प्रदर्शन होता है। मतलब कि इसमें रंगमंच पर जो स्टेज होता है उस पर जो पात्र है, कैरेक्टर, वो कथा का प्रदर्शन करते हैं, यही नाटक है, ठीक है। और ये प्रदर्शन अभिनय, दृश्य सज्जा, संवाद, नृत्य गीत आदि के माध्यम से प्रस्तुत किया जाता है। ये नाटक है। अब देखिएगा प्रमुख नाटक कौन-कौन से हैं, तो उसमें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आप ध्यान रखना। प्रमुख नाटकों में ध्रुव स्वामिनी, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त जयशंकर प्रसाद जी के, कोणार्क जगदीश चंद्र माथुर का है, एक और द्रोणाचार्य ये शंकर शेष जी का है, ठीक है। तो इनको भी आप याद रखना, क्योंकि कभी-कभी पूछ लेते हैं चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी किसके नाटक हैं, कोणार्क किसका नाटक है, इस प्रकार से तो आपको बता देना है जयशंकर प्रसाद और जगदीश चंद्र माथुर आदि। अब आता है एकांकी। एकांकी भी गद्य की प्रमुख विधा होती है। एकांकी का आनंद देखकर लिया जाता है, इस दृष्टि से एकांकी दृश्य काव्य है। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, एक अंक का जो नाटक होता है उसको एकांकी कहा जाता है। इसमें जीवन के किसी एक मार्मिक प्रसंग या विशिष्ट उद्देश्य को उजागर किया जाता है। एकांकी सर्वथा नई गद्य विधा है। इसका प्रारंभ आपको याद रखना है मुख्य रूप से आप लोगों को सर्वथा नई गद्य विधा बताना है। प्रारंभिक रूप से एकांकी, एक अंक की रचना भी कहलाती है। ठीक है, यहाँ तक आप इसको समझेंगे। अब जो एकांकी की जो मुख्य रूप से परिभाषा है जो आपको लिखनी है, सिर्फ दो अंक का क्वेश्चन आएगा उसमें। तो परिभाषा में आप एकांकी में एक ही घटना होती है ऐसा आप बताएंगे, और वह घटना नाटकीय कौशल से कौतूहल का संचय करते हुए चरम सीमा तक पहुंचती है। जैसे दीपदान एकांकी है, पृथ्वीराज की आंखें भी एकांकी है। ठीक है, ये रामकुमार वर्मा की है, दीपदान और पृथ्वीराज की आंखें। रीढ़ की हड्डी एकांकी जगदीश चंद्र माथुर की है। इसके बाद में आता है उपन्यास। उपन्यास ये भी गद्य की प्रमुख विधा है। उपन्यास की परिभाषा है प्रेमचंद के अनुसार। प्रेमचंद जी ने कहा है, मैं उपन्यास को मानव जीवन का चित्र मात्र मानता हूँ। मानव चरित्र पर प्रकाश डालना और उसके रहस्यों को खोलना ही उपन्यास का मूल तत्व है। ठीक है, और प्रमुख उपन्यास है प्रेमचंद रचित गोदान गबन। धर्मवीर भारती गुनाहों का देवता। ठीक है, ये धर्मवीर भारती का उपन्यास है गुनाहों का देवता, ये कई बार पूछा गया है। और भगवती चरण वर्मा का है चित्रलेखा। यशपाल जी का है दिव्या और फणीश्वर नाथ रेणु का है मेला आंचल, जो मेला आंचल पहले पूछा गया था। ये उपन्यास है, प्रमुख उपन्यास। ठीक है, अब जो उपन्यास है इसमें आप एक बात और समझना कि समाज और व्यक्ति की अनुभूतियां और संवेदनाएं भी इसमें पूछी जाती है, मतलब आपको याद रखना है, बताई जाती है। ठीक है, और संपूर्ण जीवन का ये चित्रण करता है उपन्यास। अब उपन्यास के बाद में प्रमुख विधा में आता है कहानी। देखिए यहाँ पर कहानी, कहानी की परिभाषा में आपको बताना है, कहानी वास्तविक जीवन की ऐसी काल्पनिक कथा है जो छोटी होते हुए भी स्वतः पूर्ण और सुसंगठित होती है। कहानी सही अर्थों में युग जीवन की अभिव्यक्ति है। ठीक, ये आप परिभाषा लिख सकते हैं। और कहानी का जो स्वरूप है वो कैसा होता है, कहानी में मानव जीवन के किसी एक पहलू, भावना या घटना का कथा के माध्यम से प्रकाश डाला जाता है और इसका आकार संक्षिप्त होता है, इसकी शैली अत्यंत रोचक होती है, इसका कारण वह अत्यंत लोकप्रिय है। ठीक है, तो यहाँ पर ये कहानी होती है। अब कहानी के जो छह तत्व माने गए, अगर आपसे पूछे कि कहानी के कितने तत्व हैं तो आप बताएं कहानी के छह तत्व हैं, जिसमें कथा वस्तु, चरित्र चित्रण, संवाद, देशकाल और वातावरण, शैली और शिल्प और उद्देश्य आ जाता है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको कहानी बताता हूँ जो परीक्षा में पूछी जाती है। पूस की रात, ये मुंशी प्रेमचंद की कहानी है। कफन, कफन भी प्रेमचंद की कहानी है। पंच परमेश्वर, ये भी प्रेमचंद की कहानी है। बूढ़ी काकी भी प्रेमचंद की कहानी है। कोटर और कुटीर, ये सियाराम शरण गुप्त की है। और निरापद, ये जो कहानी है ये यशपाल जी की कहानी है। ये गद्य की प्रमुख विधाएं हैं। ठीक है, अब गद्य की प्रमुख विधाओं के बाद में हम बात करेंगे गद्य की गौण विधाओं के बारे में, क्योंकि हमने पहले ही आपको बता दिया था कि जो गद्य की प्रमुख और गौण विधाएं हैं ये सारी हम इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखेंगे कंप्लीट आप सही तरीके से। जीवनी, ये गद्य की गौण विधा है। ठीक है, जीवनी किसी व्यक्ति के जीवन का लिखित दस्तावेज है। ठीक है, इसे किसी सीमा तक व्यक्ति के जीवन का इतिहास भी कहा जा सकता है। जीवनी लेखक ऐतिहासिक सत्य को साहित्यिक परिवेश में प्रस्तुत करता है।
और ये प्रमुख जीवनियाँ यहाँ पर दी गई है, जिसमें राय कृष्णदास, संपूर्णानंद, राम नरेश त्रिपाठी, गणेश शंकर और ये लेखक उनके हैं, जीवनियों के लेखक हैं जिन्होंने कई जीवनियाँ लिखी है। अब जीवनी के बाद में आता है आत्मकथा। आत्मकथा की परिभाषा आप समझेंगे, ये स्वयं की कथा होती है। परिभाषा में आप लिख सकते हैं, किसी व्यक्ति की स्वयं अपने द्वारा लिखी हुई जीवन गाथा आत्मकथा है। इसमें लेखक स्वयं की दृष्टि से अपने जीवन का वर्णन और उसकी व्याख्या करता है। मेरी जीवन गाथा महावीर प्रसाद द्विवेदी की आत्मकथा है, ठीक है। और प्रमुख आत्मकथा लेखक है बाबू श्याम सुंदर जी, जिन्होंने मेरी आत्मकथा लिखी, आत्मकहानी लिखी, वियोगी हरि मेरा जीवन प्रवाह लिखा इन्होंने, चतुरसेन शास्त्री की मेरी आत्मकहानी और हरिवंश राय बच्चन की क्या भूलूं कि याद करूं, जिसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हरिवंश राय बच्चन की क्या भूलूं क्या याद करूं, ये आत्मकथा मुख्य रूप से आप याद रखेंगे। इसके बाद संस्मरण है। संस्मरण किसे कहते हैं, परिभाषा आप समझेंगे। लेखक के स्मृति पटल पर अंकित किसी व्यक्ति या व्यक्ति विशेष के जीवन की कुछ घटनाओं का रोचक विवरण संस्मरण कहलाता है। इसका मतलब ये है कि कुछ घटनाओं का जो रोचक विवरण होता है, ये व्यक्ति विशेष को अगर कुछ याद रह जाता है, स्मरण या हो जाता है उसको, तो वो उसको लिख देता है, जिसे संस्मरण कहा जाता है। महादेवी वर्मा ने कई संस्मरण लिखे हैं। तो प्यारे मित्रों, आज मैंने आप लोगों को गद्य की प्रमुख विधाएं और गौण विधाएं और गद्य किसे कहते हैं सारा बताया है। नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे।